इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको अपने पुजागर में क्या क्या रखना चाहिए पुजा पाठ और जोतिस से जुड़िवी जानकारी के लिए आप हमारी चैनल को सस्क्राइब करें इंदू दर्म में पुजा पाठ का विश्थेश में तो है ऐसे में जोतिस्वय वास्तू सास्तर के नूसार हुजा में खुच खास चीजे जुरूर रखनी चाहिए इसे घर में सुक्ष्यांति का वास होने के साथ बक्तर बनी रहती है धन की देवी लक्ष्मी की करप्या होने से अन वे धन समंधी प्रेशानियों से छुटकारा मिलता है तो चलिए जानते हैं उन चीजों के बारे में मोरपंक से बुरी नजर रहेगी दूर मोरपंक पगवान सरी कर्शन को अती पिरिये है ऐसे में इसे पूजा घर में रखना बहित्सु माना जाता है इससे बुरी नजर से पचाव रहने के साथ घर में पोजिटिविटी फैलती है साथ ही घर में कीडे मकोडे पच्छिपली की समस्या से छुटकारा मिलता है गंगा जल मानता के अनुसार पुजा घर में छोटे से पितल या चांदी के पातर में गंगा जल जरूर रखना चाहिए साथ ही रोजाना या सुब अवसरों पर पुजा के बाद इससे पूरे घर में छिटकाव करना चाहिए इसे घर में मोजुद नकारात्मक उर्जा दूर होकर सकारात्मक में बदल जाएगी साथ ही घर में सुक समर्दी वेश्यांती कावास रहेगा सालिगराम घर के पूजा स्थल में सालिगराम रखना बेहित सुम होता है मानता है कि रोजाना तुलसी के पत्तों को जल में मिलाकर सालिगराम को सनान करवाना चाहिए इसे बगवान स्रीहरी वरधन की देवी लक्समी की असिम करप्या मिलती है ऐसे में आर्थिक प्रेशाने दूर होकर तरकी के रास्ते खुलते हैं साथ ही आई से जुड़ी समझाई दूर हो जाती है गो मुत्तर और गो गरीत हिंदू दरम में गाई को माता के समयन माना जाता है मानता है कि इसमें 33 क्रोड देवी देवता वास करते हैं ऐसे में गो मुत्तर और गो घृत को पूजा घर जरूर रखना और वह उसकी पूजा करने चाहिए इससे घर में देवी देटा का वास होनी के साथ उनका आसिरवात बना रहेगा ऐसे में जीवन की समर्शाइं दूर होकर तरकी के रास्ते खुलेंगे संख बगवान सरी हरी का अती पिरिये है ऐसे में घर में पूजा स्थल में देक्षन वर्ती संख रखने में इससे बजाने का विशेश में तो है इसे घर के चारोल सकारातमक उर्जा का संचार होने के साथ खुशाली वर्ती है घर का माहूल शांत और भक्ती में रहता है खास तोर प्रगरवार के दिन देक्षन वर्ती संख से बगवान विश्ण की पूजा करने से विशेश लाब मिलता है अब पाठ और जोतिस से जुड़ीवी जानकारी के लिए आप हमारी चैनल को सस्क्राइब करें